हेलो एवरीवन गाइस, आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अगर आपको Fevicol Marine का इस तरीका का दो किलो और पाँच किलो और दस किलो का कूपन Point मिला है और दूसरा 500 ग्राम का hitex Point. गाइस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कौन सा कूपन Point में कितना Point मिलता है। गाइस Fevicol Marine में दो किलो और पाँच किलो और दस किलो कूपन Point में कितना Point मिलता है बताने के लिए fevicol Fcc एप्लीकेशन को लॉगिन कर लेता हूँ। Fevicol Fcc एप्लीकेशन को लॉगिन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। जैसा कि Point को स्कैन करने के लिए स्कैनर ऑप्शन दिख रहा है उसमें क्लिक कर देता हूँ। जैसा कि मेरे पास जो भी Point है उसको स्कैन करना है। सबसे पहले दो किलो का Fevicol Marine को स्कैन कर लेता हूँ। स्कैन करने के बाद सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जो भी Point मिला है दिख जाएगा। जैसा कि दिख रहा है दो किलो Fevicol Marine में दो Point मिला है, एक्स्ट्रा दो Point बोनस में मिला है। दो किलो Fevicol Marine में टोटल चार Point मिला है। जैसा कि मैं सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद पाँच किलो Fevicol Marine को स्कैन करके चेक कर लेता हूँ। जैसा कि पाँच किलो Fevicol Marine को स्कैन कर लेता हूँ। स्कैन करने के बाद सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद पाँच किलो Fevicol Marine में कितना Point मिलेगा दिख जाएगा। जैसा कि दिख रहा है पाँच किलो Fevicol Marine में पाँच Point मिला है, एक्स्ट्रा पाँच Point बोनस में मिला है। जैसा कि सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दस किलो Fevicol Marine को स्कैन करके चेक कर लेता हूँ। दस किलो Fevicol Marine को स्कैन करने के बाद सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। जैसा कि दिख रहा है दस किलो Fevicol Marine में दस Point मिला है, एक्स्ट्रा दस Point बोनस में मिला है। उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कर देता हूँ। दूसरा 500 ग्राम का hitex Point है उसको भी स्कैन कर लेता हूँ। Point को स्कैन करने के बाद सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। जैसा कि दिख रहा है 500 ग्राम hitex को स्कैन किया हूँ, दो स्कैन किया हूँ, एक Point करके मिला है। बाकी दो 500 ग्राम का है उसको भी स्कैन कर लेता हूँ। स्कैन करने के बाद सबमिट में क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों Fevicol Marine में कितना Point मिलता है? दो किलो Fevicol Marine में दो Point मिलता है, एक्स्ट्रा दो Point बोनस से मिलता है। पाँच किलो Fevicol Marine में पाँच Point मिलता है, एक्स्ट्रा पाँच Point बोनस से मिलता है। दस किलो Fevicol Marine में दस Point मिलता है, एक्स्ट्रा दस Point बोनस से मिलता है और पाँच सौ ग्राम hitex में एक Point करके मिलता है। तो guys Fevicol Marine coupon point में कितना Point मिलता है सबसे आसान तरीका जान गए होंगे। वीडियो को अच्छा पसंद लगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों फर्नीचर में कूपन Point से टिप कोई भी वीडियो आपको चाहिए तो इस चैनल मिल जाएगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का प्रेस रखिएगा क्योंकि इसी तरह नया वीडियो आप तक पहुँचते रहे।